अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिशाद। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरीके से आप अपने किसी भी Xiaomi के डिवाइस में UPDATER APP के थ्रू MANUALLY कोई भी ऑफिशियल रोम को इंस्टॉल कर सकते हो। तो MANUALLY UPDATE को इंस्टॉल करने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देता हूँ, MANUALLY कोई भी ऑफिशियल अपडेट को इंस्टॉल करने से आपके फ़ोन में कोई भी खराबी नहीं आता है। फ्यूचर में आपके डिवाइस के लिए Xiaomi की तरफ से जितनी भी अपडेट रोल आउट किया जाएगा वो आपको एज it is पहले जैसा ही OTA के थ्रू UPDATER APP में ही देखने को मिलेगा। तो MANUALLY UPDATE को इंस्टॉल करने से पहले आपको तीन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहले आप जिस फ़ोन के लिए MANUALLY UPDATE को इंस्टॉल करना चाहते हो उस टाइम पे उस फ़ोन के लिए सबसे जो लेटेस्ट रोम है उसे download करके अपने फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज पे रखना होगा। एसडी कार्ड पे अगर आप रखोगे तो वो काम नहीं करेगा, मस्ट भी इंटरनल स्टोरेज पे ही रखना पड़ेगा। दूसरी बात, आपके पास एक इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, चाहे वो वाईफाई हो या फिर मोबाइल डाटा ही क्यों ना हो। तीसरी बात, आपके फ़ोन में आ, कम से कम 50% से ऊपर अगर चार्ज हो तो ये बेहतर होता है। खैर 20% से ऊपर आपको चार्ज रखना चाहिए। तो आइए देख लेते हैं किस तरीके से आप इसे इंस्टॉल करते हो। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन के जो मोबाइल डेटा कनेक्शन है या फिर वाईफाई है उसे ऑन कर लीजिए। तो उसे ऑन करने के बाद सेटिंग्स ऑप्शन पे जाइए। सेटिंग्स ऑप्शन में जाने के बाद अबाउट सेक्शन में, उसके बाद UPDATER APP में, UPDATER APP में जाने के बाद आपको थ्री डॉट मेनू पे जाना होगा। तो थ्री डॉट मेनू पे जाने के बाद आपको चूज़ अपडेट पैकेज ऑप्शन पे जाना होगा। अगर आपके डिवाइस में चूज़ अपडेट पैकेज का ऑप्शन नहीं है तो वो कैसे इनेबल किया जाता है उसके लिए चैनल में वीडियो है, उसे देख लीजिए। उसके बाद आपको चूज़ अपडेट पैकेज ऑप्शन पे जाना होगा। जाने के बाद आपने इंटरनल स्टोरेज पे आपके डिवाइस के लिए जिस रोम को download किया है उसको आपने कहाँ पर रखा है उसे ढूंढिए। ढूंढने के बाद जैसे कि देख सकते हो ये है वो रोम, तो इसके ऊपर एक बार क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर गेटिंग इन्फो देखने को मिलेगा। तो बेसिकली इस टाइम पे आपके इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना ज़रूरी है। यहाँ पर इंटरनेट से ही ये गेटिंग इन्फॉर्मेशन किया जा रहा है। तो गेटिंग इन्फॉर्मेशन होने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपके डिवाइस इस अपडेट पे अगर आप जाना चाहते हो तो अपडेट पे क्लिक कीजिए। तो हम जाना चाहते हैं तो अपडेट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर अपडेटिंग लिखा हुआ देखने को मिल रहा है। बेसिकली ये एंड्रॉइड इलेवन के ऊपर लॉन्च हुआ था ये फ़ोन, इसीलिए यहाँ पर A B partition and seamless update का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो इसीलिए यहाँ पर पूरा का जो पूरा अपडेट का प्रोसेस है वो यही पे ही बैकग्राउंड पे हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा।
अगर आपको ये मालूम नहीं है कि ये शेमलेस अपडेट क्या है, डायनामिक सिस्टम ए बी पार्टीशन क्या है, तो उसके लिए मैंने एक अलग सा वीडियो बनाया है, उसे आप चाहो तो देख सकते हो। तो अपडेट ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पर सिंक भी सिंक्रोनाइज भी हो रहा है जो ऑपरेटिंग सिस्टम का फाइल है। तो इसके बाद यहाँ पर फाइनलाइज हो गया है एंड रिबूट नाउ का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। अब अगर आप रिबूट दोगे तो रिबूट होने के एक ही मिनट में रिबूट हो जाएगा, पहले जैसा तीन चार या फिर पाँच मिनट का टाइम यहाँ पर नहीं लगेगा, रिबूट हो जाएगा और आपके सामने ये अपडेट इंस्टॉल होता हुआ देखने को मिलेगा। खैर जो भी हो, यही था आज की ये वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को like comment share and channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए।